Elvish Yadav के खिलाफ ED ने Money Laundering का मामला दर्ज कर लिया है और कभी भी elvish yadav को समन भेजकर पूछताछ के लिए ED उन्हें बुला सकती है। और खबर तो यहां तक चलाई जा रही है कि elvish yadav को एक बार फिर से अरेस्ट करने की तैयारी चल रही है। सूत्रों के हवाले से यह भी खबर है कि बड़ी कार्रवाई करने की तैयारी चल रही है। लेकिन इसी बीच सबसे ज्यादा चर्चा अगर किसी नाम की हो रही है तो वो fazilpuria की हो रही है। जी हाँ, Rahul Yadav उर्फ fazilpuria जो चुनाव लड़ रहे हैं, गुरुग्राम से JJP ने उन्हें टिकट दिया है। और ऐसे में बताया ये जा रहा है, आरोप fazilpuria पर यह लगाया जा रहा है कि अगर वो JJP से चुनाव नहीं लड़ते तो elvish yadav के खिलाफ जांच नहीं बैठती। कुछ लोग तो ये भी कह रहे हैं कि fazilpuria की वजह से ही elvish yadav के खिलाफ जांच बैठी है। गाना उनका था जिसकी वजह से elvish yadav की मुश्किलें बढ़ी हैं और अब जाकर उन्होंने JJP से हाथ मिला लिया, इसी वजह से ये सारी कार्रवाई जो है वो चल रही है। तो इसके पीछे की इनसाइड स्टोरी क्या है, जो आरोप लग रहे हैं fazilpuria पर, उसमें कितनी सच्चाई है, चलिए विस्तार से बात करते हैं। आप सभी को पता होगा कि बत्तीस बोर नाम का गाना fazilpuria का आया था जिसमें कुछ जानवरों का इस्तेमाल हुआ था। अ, elvish yadav के दोस्त हैं, अ, fazilpuria और उन्होंने ये बताया था कि जितने भी जानवर इस्तेमाल हुए थे वो परमिशन लेने के बाद ही हुए थे। elvish yadav को उसमें एक तरीके से, अ, शूटिंग करने के लिए बुलाया गया था। अब भले ही elvish yadav को उस गाने में एक्ट करने के लिए बुलाया गया हो, लेकिन उस गाने ने ही elvish yadav की मुश्किलें बढ़ाई हैं, ये बात किसी से छिपी नहीं हुई है। तो जो आरोप ये लग रहे हैं कि उस गाने ने elvish yadav की मुश्किल बढ़ाई, तो ये बात कहीं ना कहीं सच नजर आ रही है। उस गाने की वजह से ही elvish yadav की दिक्कत बढ़ी है, क्योंकि अभी तक जो नोएडा में केस दर्ज है जिसका आधार ED ने बनाया है, उसमें कोई भी पुख्ता सबूत saurabh gaurav नहीं पेश कर पाए हैं, सिर्फ उस गाने के क्लिप के अलावा। उस गाने के क्लिप के ही आधार पर पूरी कार्रवाई हो रही है, जबकि वो गाना Rahul Yadav यानी कि fazilpuria का था, उनकी प्रोडक्शन टीम ने की थी। लेकिन हाँ, उनकी प्रोडक्शन टीम ये कह रही है कि ये जो कुछ भी शूटिंग हुई थी, जो भी जानवर आए थे, वो सब परमिशन पर ही आए थे। तो fazilpuria की तरफ से भी यही था कि हमने परमिशन ले रखी है। तो fazilpuria ने किसी भी तरीके से elvish yadav को यहाँ पर नहीं फंसाया। हाँ, अब आते हैं कि JJP से उन्होंने टिकट लिया, उसकी वजह से elvish yadav पर कार्रवाई हो रही है, उसकी वजह से ही elvish yadav की मुश्किलें बढ़ी हैं, जो ये आरोप लगाए जा रहे हैं। चलिए इसमें कितनी सच्चाई है इस पर भी बात कर लेते हैं। अब JJP की अगर हम बात करें तो पांच साल तक बीजेपी के साथ गठबंधन कर सत्ता की मलाई खाई है JJP ने। अब चुनाव के वक्त दोनों अलग हो गए हैं, मतलब ये भाई भाई ही थे, लेकिन चुनाव को देखते हुए यानी कि जब, अ, लड़ाई विरासत की आई तो दोनों अलग हो गए, इस तरीके से आप समझ सकते हैं। तो अब चुनाव के वक्त दोनों अलग-अलग चुनाव लड़ रहे हैं।